hello friends, कैसे हैं आप लोग? मैं फिर से आपके बीच आ गया हूं अपने वही प्लेटफॉर्म पर जहां पर हम लोग, आप और हम मिल करके अपने डिस्कशन जो हम लोग करते हैं उसको एक कदम और आगे बढ़ाते हैं। यह इस प्लेटफॉर्म पर हम लोग आपस में एक डिस्कशन के जरिए <clears throat> डिस्कशन के जरिए हम लोग क्या करते हैं, एक टॉपिक को समझते हैं। ठीक है, तो आज का जो भैया हम लोग का टॉपिक है, थोड़ा सा रिकैप मार लेते हैं। हम लोग पिछले वीडियो में electro EMI, electromagnetic induction वाला चैप्टर डिस्कस कर रहे थे, जिसमें हम लोग फैराडेज लॉ, लेंज लॉ, ये सब हम लोग डिस्कस किए थे। आज हम लोग उसी के क्रम में आज हम लोग पढ़ने वाले हैं कि induced emf को कितने तरीकों से हम कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक है, ये हम लोग आज पढ़ने वाले, बहुत बढ़िया चैप्टर, आज जो, अ, वीडियो मिलेगा बहुत अच्छा मिलेगा आपको। लेकिन वीडियो पे आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले भैया जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिए और फिर हम लोग आज वीडियो पे बढ़ते हैं। ठीक है, देखो तो आज का हम लोग हेडिंग डाल लेते हैं, <clears throat> various method of producing induced EMF. Various method of producing induced EMF. Induced EMF को कितने तरीकों से हम प्रोड्यूस कर सकते हैं, तो सबसे पहले फार्मूला लिख लेते हैं। देखिए फार्मूला होता है E equal to minus d phi upon D T. ठीक है, यहाँ तो भैया कुछ समझ में नहीं आ रहा। ठीक है, हमको पता है फाई इज इक्वल टू क्या होता है, B A cos theta. Phi is equal to B A cos theta. ठीक है, तो यहां से मतलब क्या हुआ, देखो इससे क्या फर्क पड़ता है। यहां से हमको पता चलता है कि magnetic field को चेंज करेंगे या area को चेंज कर दे उस कॉइल का, या थीटा चेंज कर दें, तीन फैक्टर चेंज करने से फाई में चेंज हो जाएगा। क्लियर। अब तीन तरीकों से हम फाई में चेंज कर सकते हैं। जब ये चीज़ जो डी फाई लिखी हुई है वो तीन तरीके से चेंज हो सकती है, तो ई तो भैया डिपेंड तो इसी पे कर रहा है, तो मतलब जो ई है, induced emf है, वो भी तीन तरीकों से चेंज हो सकता है। क्लियर। चलो लिख लेते हैं पहले। पहला कौन कौन सा, by changing magnitude of magnetic field, magnetic field, ठीक है, बी, इसको चेंज करके हम induced emf प्राप्त कर सकते हैं। दूसरा, दूसरा क्या होगा, by changing area of coil, जो भी कॉइल हमने लिया हो उसका area चेंज करके हम लोग वो चीज निकाल सकते हैं या प्रोड्यूस कर सकते हैं। तीसरा theta, by changing, by changing theta, theta को चेंज करेगा। थीटा क्या था भैया? The angle between magnetic field lines and normal on the surface, ठीक है। ये तीन तरीके से हम क्या कर सकते हैं, मैग्नेट वो, फ्लक्स में चेंज कर सकते हैं, और फ्लक्स में चेंज होगा तो induced emf भी चेंज हो जाएगा, ठीक है। चलो एक एक करके डिस्कस करते हैं। By changing magnitude of magnetic field, ये इन्होंने पहले वाले का जो यूज फैराडे ने किया था, जो फैराडे में क्या था कि एक कॉइल यहाँ थी, दूसरी मैग्नेट यहाँ पे थे, उसको हम इधर क्यों लेके आ रहे थे, तो जैसे जैसे वो मैग्नेट पास में आ रही थी तो magnetic field में चेंज हो रहा था, तो वहाँ पे induced emf डेवलप हो रहा था। जितनी तेजी से चेंज हो रहा था उतनी तेजी से induced emf डेवलप हो रहा था, ठीक है। तो ये कोई ज़्यादा खास नहीं है, मेरा जो मतलब है खास वो इस पे, सबसे इस बात पे, ठीक है। चलो इसको डिस्कस करते हैं, इसको हटा देते हैं। तो इसका तो भैया अभी डेरिवेशन करके बताते हैं इस वाले का। तो बाय चेंजिंग थीटा है, ये मेथड हमारा जनरेटर में यूज होता है। अभी जब जनरेटर आपको पढ़ाएँगे तो ये इस मेथड के जरिए हम लोग कैसे induced emf चेंज करते हैं ये वहां पे हम बताएँगे, ठीक है। तो अब हम लोग बढ़ते हैं कि by changing in area of coil से हम कैसे magnitude induced emf निकालेंगे। तो यहाँ हेडिंग डाल लेते हैं बाय चेंजिंग इन area, ठीक है। देखो तो सबसे पहले भैया हम क्या करते हैं, एक रेक्टेंगुलर कॉइल ले लेते हैं, ए बी सी डी, ठीक है। और यहां पर हम क्या करते हैं, गैल्वेनोमीटर लगा देते हैं। ये कॉइल जो है एक यूनिफॉर्म magnetic field में रखी हुई है इस तरीके से, ठीक है। यहां पर क्रॉस का मतलब क्या है कि magnetic field की डायरेक्शन अंदर की ओर है, अगर डॉट बनाते तो magnetic field की डायरेक्शन ऊपर की ओर है, ठीक है। ये जो एक रेक्टेंगुलर कॉइल है, इस रेक्टेंगुलर कॉइल में सिर्फ बीसी आर्म जो है वो मूव कर सकती है, बाकी कोई भी आर्म मूव नहीं कर सकती है, ठीक है। और यहाँ पे हम ये मान के चल रहे हैं कि जब एक इधर से मूव करेगी तो इस पर फ्रिक्शन नहीं लगेगा, फ्रिक्शनलेस है, ठीक है।
इसकी जो लेंथ है ये, ये एल मान लेते हैं और ये अभी भैया कितना है, एक्स है, ठीक। तो अभी यहाँ पर area कितना है इसके अंदर, तो यहाँ पे लिख देंगे area of coil A B C D, तो हो जाएगा एल इंटू एक्स, क्लियर। अब यहाँ पे कितना फ्लक्स अभी लिंक है, कितना फ्लक्स लिंक है, तो flux, linked flux, linked flux कैसे निकालेंगे, phi is equal to B A cos theta cos zero हो जाएगा तो वैल्यू ए वन आ जाएगी, तो B into A L X, ये हो गया हमारा फाई, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होता है कि ये जो रॉड है ये आपकी इधर की ओर मूव कराई जा रही है, इधर की ओर मूव करा रहे हैं, तो क्या होगा, धीरे धीरे area कम होगा, भाई ये जो area है वो कम होगा, ठीक है। तो इसमें जैसे area कम होगा तो magnetic field में चेंज हुआ, फील्ड में चेंज हुआ मतलब फ्लक्स में चेंज हुआ, फ्लक्स में चेंज मतलब induced emf डेवलप हुआ, और induced emf डेवलप का मतलब क्या हुआ, इसमें एक करंट फ्लो हुई। तो क्या आप बता सकते हो उसमें करंट जो फ्लो होगी उसकी डायरेक्शन क्या होगी? कल मैंने बताया था पिछले वीडियो में कि फ्लेमिंग का राइट हैंड रूल यूज करके motion of the conductor, magnetic field और इंड्यूस्ड करंट की डायरेक्शन, ठीक है। देखो जरा, मोशन इधर की ओर हो रहा है, ठीक है, magnetic field की डायरेक्शन अंदर की ओर है, ठीक। अब देखो जरा, ये अंदर की तरफ, ये इधर की तरफ, तो करंट फ्लो हो रही है नीचे की तरफ, मतलब इस वाले आर्म में करंट इधर फ्लो हो रही है, तो ये पूरा एक इस तरीके से इंड्यूस्ड करंट की डायरेक्शन यहाँ पर मिल जाती है, ठीक है। तो हमको तो निकालना है कितना induced emf डेवलप हुआ। तो induced emf भैया क्या होता है, तो induced EMF E minus d phi upon d t, phi की वैल्यू रख दो, E equal to minus d upon d t B L X, ठीक है। अब इसमें बी एल तो बाहर आ जाएगा, क्या बचा, minus d x upon d t, देख लो, ठीक है। ये चीज इधर की लेफ्ट की ओर आ रही है तो साइन कैंसिल रूल माइनस हो जाएगा यहाँ पे, तो d x by d t क्या लिखा है, ये वेलोसिटी लिखा है कि कितनी वेलोसिटी से इधर की ओर मूव हो रही है, तो ये हो जाएगा फार्मूला भैया बी एल वी, तो ई, यानी कि आपको यहाँ पर ये पता चल गया कि ये जो रॉड है अगर वी वेलोसिटी से मूव कराई जाती है तो इंड्यूस कितना डेवलप होगा, E equal B L V. तो ये मूव हो रहा है इसलिए इसका जो नाम है भैया वो आपका motional emf कहा जाता है। ये क्या कहलाता है? Motional emf कहलाता है, ठीक है, मूव करने की वजह से, ठीक, ध्यान रखेंगे। ये तब हमला लगाएगी जब रॉड आपकी हॉरिजॉन्टली मूव कर रही हो, जब रॉड आपकी हॉरिजॉन्टली मूव कर रही हो। और अगर कहीं रॉड एक सर्किल में घूम कर रही हो तब क्या करेंगे, उसके लिए भी हम फॉर्मूला जनरेट करेंगे। तो देखो जरा, तो ये तो फॉर्मूला जनरेट हो गया कि जब रॉड हॉरिजॉन्टली मूव कर रही है, और अगर वर्टिकली मूव करे, एक सर्किल में मूव करे, तब फॉर्मूला क्या होगा वो देखो जरा, वो भी भैया बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट था, ठीक है। देखो मान लेते हैं कॉपर की रॉड है, ये कॉपर की रॉड है, एल लेंथ की रॉड है, कहा गया है कॉपर की रॉड है एल लेंथ की, जिसका एक एंड फिक्स है, ये एंड फिक्स है, और दूसरा एंड ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी से, ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी से घूम रहा है, ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी से घूम रहा है, ठीक है। तो और यहाँ पे जो magnetic field है वो डाउनवर्ड है, इस तरीके से magnetic field है, ठीक है। ये हो गया magnetic field की डायरेक्शन, क्रॉस बना दिया। तो आपसे पूछ रहा है बताओ भैया इस रॉड के एंड पे कितना मैग्नेटिक, ओ, कितना induced emf डेवलप होगा, ये आपको बताना है, बताइए जरा। अब हॉरिजॉन्टली नहीं चल रही, ये ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी से घूम रही है। तो यहाँ पर सबसे पहले तो हम भैया फॉर्मूला लिख लेते हैं कि as we know that E is equal to minus d phi upon D T, ठीक है। माइनस तो डायरेक्शन शो कर रहा है, हटाओ ना हटाओ कोई दिक्कत नहीं है। अब हम डी फाई और डी टी की वैल्यू रख दें बस। देखो जरा, डी फाई, फाई का B A cos theta, theta यहाँ पे जीरो, बी और ए, ए क्या था, बी तो magnetic field था, area, area इसका कितना हो जाएगा pi L square equation first, इसको हम इक्वेशन स्टार डाले दे रहे हैं, ठीक है। डी टी निकाल लेते हैं, डी टी क्या भैया, यहाँ से रॉड चलिए घूम के यहीं पे आ गई तो टाइम पीरियड के बराबर हो गया, तो ये जो डी टी है वो टाइम पीरियड के बराबर हो गया, और हमको पता है कि टाइम पीरियड क्या होता है भैया आपका टू पाई अपॉन ओमेगा, बस। तो डी टी इक्वल टू क्या हो जाता है two pi upon omega, equation second. तो यहाँ लिख देंगे using equation first and second in equation star, value put कर दो, तो E equal to E इक्वल टू हो जाएगा आपका B pi L square upon two pi, ये ओमेगा ऊपर चला आएगा, पाई से पाई कैंसिल आउट, तो फॉर्मूला क्या बन गया, E is equal to one upon two B omega L square, ठीक है। तो ये भैया जो फॉर्मूला आपका निकला है ये हम इंपॉर्टेंट टिक कर दे रहे हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, E is equal to one upon two B omega L square. ये हम तब लगाएँगे जब रॉड सर्कुलर पाथ पे ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी से घूम रही है, और अगर कहीं हॉरिजॉन्टली मूव कर रही है तो E is equal to B L V वाला फॉर्मूला लगाएँगे, ठीक है। तो ये दोनों फॉर्मूले induced emf के हैं, बस केस अलग-अलग हैं। उस वाले से ये वाला जो केस है ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलो अब हम लोग थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। अभी तक हम लोग ये पता चल गया कि उस रॉड पे जो हॉरिजॉन्टली मूव कर रही थी उस पे एक फोर्स लगता है, या उसको जो मूव होती है उसकी वजह से इंड्यूस्ड करंट होती है। तो अब हम उस पे फोर्स लगाएँगे ना, तभी तो मूव करेगी। तो यहाँ पर जैसे हम कहना ये चाह रहे हैं कि ये जो रॉड है ये वाली ए बी सी डी, ये जो इधर मूव हो रही थी, ठीक है, magnetic field ये अपना आपका, ये आपका magnetic field बन गया। तो यहाँ पर ये जो रॉड है इसको इधर की ओर मूव कर रही है, तो इसको पुश करने में, धक्का देने में कितनी power की जरूरत पड़ रही है, कितनी power की जरूरत पड़ रही है, ये हमको निकालना है। power रिक्वायर्ड, तो यहाँ लिख दे रहे हैं power required in pushing rod, rod BC, ठीक है। इसको कभी-कभी energy consideration in motional emf भी लिखा जाता है, तो इसको हम इधर से भी लिख देंगे और करके energy consideration in motional emf, ठीक है। तो आसान शब्दों में कहें कि इस रॉड को धक्का देने के लिए कितनी power की जरूरत होती है ये हमको बताना है। अब बहुत आसान है, देखिएगा।
इस रॉड की लेंथ कितनी थी, एल, ठीक है। हमको power निकालना है तो power का भैया फॉर्मूला क्या होता है, P इक्वल टू, हमको पता क्या है, इस पे लगने वाला फोर्स, क्योंकि एल लेंथ की रॉड अगर magnetic field में रखी है तो उस पर एक फोर्स लगता है, F is equal to I L B sine theta. ये हम आपको डेरिवेशन करा चुके हैं, ये हमको पता है। और ये कितनी वेलोसिटी से मूव हो रहा है वी, वो हमको पता है। तो एक हमको फॉर्मूला पता था P is equal to F V, P is equal to F V, ये इस तरीके से आता है। देख लो भैया, P is equal to W upon T, W क्या होता है एफ एस कॉस थीटा, ठीक है, अपॉन टी, एस बाई टी हो जाता है V, F V cos theta, यहाँ पे थीटा है जीरो, तो इसलिए यहाँ पर एफ वी आता है, ठीक है। ये फॉर्मूला भी बड़ा दिमाग से उतरने वाला है। इस रॉड पे लगने वाला force I L B sine theta, तो थीटा यहाँ पे नाइन साइन लेंगे तो नाइन्टी, कॉस लेंगे तो जीरो, ये हो जाएगा वी, ठीक है। आई है, देखो यहाँ पर हमको एल बी वी सब पता है, अभी आई नहीं पता, लेकिन आई के लिए हमको induced emf इस एंड पे कितना होता है, E equal to B L V, ये तो पता है। तो I is equal to E upon R, L B V, यहाँ पे आर क्या है, resistance in resistance of arm B C, जो रेजिस्ट इस आर्म का रेजिस्टेंस कितना है आर, तो यहाँ लिख दो ई इक्वल टू क्या था, B L V, B L V upon R, ठीक है, ये हो जाएगा पी। तो P is equal to formula क्या आ गया, E square, sorry B square L square V square upon R. ये जो फॉर्मूला आ गया भैया, ये आया है आपका power required in pushing the rod BC या energy consideration in motional EMF। बहुत आसान है। देखिए आपको जो बुक में डेरिवेशन दिया होगा वो यहाँ से स्टार्ट होगा, पहले ई निकालेंगे, फिर आई निकालेंगे, आई निकालने के बाद फिर एफ निकालेंगे, एफ निकालने के बाद फिर ये वाला फॉर्मूला रखेंगे, ठीक है। उससे क्या होता है कि हम लास्ट तक यही नहीं जान पाते कि हमें क्यों निकाल रहे हैं। यहाँ पे क्या है, हमको जिस चीज़ की जरूरत पड़ेगी वो हम आपके सामने निकालते चले जाएंगे। जैसे हमको निकालना है power, हमको पता है यहाँ पे फोर्स, क्योंकि एल लेंथ की रॉड है, magnetic field में रखी है तो एक फोर्स लगता है, हमको पहले से पता है, और वी वेलोसिटी से मूव कर रहा है, तो तुरंत हमने लगा दिया P equal F into V, F की जगह क्या रख दिया, I L B रख दिया, ठीक। अभी इसमें करंट तो नहीं पता, लेकिन इस दोनों के बीच में कितना induced emf है वो हमको पता है, तो I equal E by R लगा दिया, इंड्यूस में रख दिया, तुरंत फॉर्मूला आ गया, ठीक है। बहुत आसान है भैया, फिजिक्स आपकी फिंगर की टिप पे डांस करती है, लेकिन कब डांस करती है, फार्मूला जब आपको याद होंगे, जब आपको जितने अच्छे तरीके से फार्मूले याद होंगे फिजिक्स आपके लिए डांस करेगी। अगर नहीं फार्मूले याद हैं तो वाइस वर्सा, समझ गए ना कि आप फिर डांस करने लगोगे, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में इतने रखते हैं भैया। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग एडी करंट, सेल्फ इंडक्शन ये वाला टॉपिक डिस्कस कर, डिस्कस करेंगे। तो जिन्होंने भैया अभी तक इसको शेयर नहीं किया है, इस वीडियो को, इस चैनल को जल्दी जल्दी शेयर कर दीजिए, जिससे और भी लोग जुड़ सकें और भी लोगों को बेनिफिट हो सकें। और पढ़ते समय अगर किसी भी तरीके की डाउट हो, ये नहीं है कि जो टॉपिक इस समय चल रहा है उसी के बारे में पूछो, नहीं, जो आपको पूछना है पूछ सकते हो, ठीक है। जो भी डाउट हो रिलेटेड टू फिजिक्स आप पूछ सकते हो without any hesitation. I will try to solve your problem, okay. तो इसी के साथ ही भैया आप लोग अपना ख्याल रखिए, अच्छे से पढ़ाई करिए। Take care and bye bye.